मेरा जीवन हमेशा से फूलों की सेजने आए मैंने भी कांटों का दर्द अनुभव किया है बच्पन से ही मैंने कई स्वास्ते संकटों का सामना किया है पर मेरे पिता और माता ने कभी नहीं होने दिया कि मुझे लगे कि मैं बीमार हूँ जेला है मेरे पिता और मां हमेशा मेरे साथ खड़े रहे हैं और मेरे पिता और मां ने हमेशा मुझे विशेश महसूस कराया है कि अगर मैं सोच सकता हूँ तो मैं वो करूँगा और मुझे लगता है यही मेरे पिता और मां का मतलब है मेरे लिए मैं राधिका के पास आऊँगा मैं 100% भागशाली हूँ इसमें कोई शक नहीं है मुझे भी नहीं पता मैंने राधिका को कैसे पाया राधिका पिछले 7 वर्षों से ऐसा लगता है जैसे मैंने राधिका को कल ही मिला था लेकिन हर दिन मेरा प्यार उनके लिए और भी गहरा होता जा रहा है जैसे मेरे जीजा जी कहते हैं जब वो मेरी बेहन को देखते थे तो उनके दिल में जौला मुखी और फवारे फूट पड़ते थे जब मैं राधिका को देखता हूँ तो मेरे दिल में भूचाल और सुनामी सी उठती है राधिका, सब कुछ के लिए धन्यवाद विरेन अंकल, शैला आंटी, अंजली अमन अपने परिवार में मुझे प्यार से स्वागत करने के लिए धन्यवाद मैं बहुत बहुत पिछले साथ सालों तक धैरे रखने के लिए आभारी और शुक्र गुजार हो आखिरकार वो दिन आ रहा है मैं चाहूंगा मेरी दादी कोकला ममी से आशिरवाद लेना जैसे मेरी माँ मुझे लगता है मेरी माँ ने ये कहा था पर कोकला ममी जामनगर से आती है और कोकला ममी का हमारे जीवन में बड़ा योगदान रहा है मेरी दादी मेरे लिए बहुत बड़ी प्रेरणा रही है मैं हमेशा अपने दादाजी से प्रेड़ना लेता हूँ, जहां कहीं भी वो हो, वो मुझे पर आशिरवाद बरसा आ रहे होंगे नानी, मैं मुझे धार्मिखोन का मार्क दिखाया है, वह एक नगर ब्रामन है, बड़े अगर बसे मुझे बताती हैं, कि मैं एक नगर ब्रामन हूँ, तो वह मुझे सब कुछ सिखाती है, जब मैं चोटा था, तो जयादा तर समय मैंने अपनी नानी के साथ बिताया, इसलिए उसने मुझे सब कुछ सिखाया मेरे पास राधिका की नानी है राधिका की नाना हमें उपर से आशिरवात दे रहे है मेरे नाना भी हमें उपर से आशिरवात दे रहे है अनन्त और मेरे लिए जाम नगर हमारे दिल का घर है यह वह जगह है जहां हम बड़े हुए, जहां हम दोस्त बने, जहां हम प्यार में पड़े और जहां हमने अपने संबंध बनाए अनंत और मैं बहुत भागेशाली है कि हमारे पास कुछ सबसे अद्भुत महिलाएं है नीते आंटे, जो अपने बच्चों के लिए स्वर्ग और पृत्वी को हिला देंगी, जो हमारी सबसे जबर्दस्त रक्षक है अंजली, आप मेरे अंदर की हर अच्छाई के पीछे की ताकत है मा, तुम एक सुरक्षित स्थान हो, तुमने हमें सिखाया है कैसे हम अपने सबसे असली रूप में हो सकते हैं हमारे परिवार के पुरुष भी खास होते हैं पापा, मैंने आपको नहीं भूला, आपने अपने आसपास की तीन महिलाओं का आत्मविश्वास सबसे अधिक प्यार और ध्यान से बनाया है आपने जो उदाहरन, पिता और पदी के रूप में दिया है, उसने मेरे जीवन को कई मायनों में आकार दिया है आपको कभी पता नहीं चलेगा, मेरे भाई, आनंद, अक्कु और अमन, आप हमारी जिन्दगी में बहुत हसी लाते हो तुम हमारे असली कॉमेडी किंग हो, लेकिन एक ही समय में आप हमारे सबसे भरोसे मन साथ ही है और मुकेश, चाचा, आप हमारे रिष्टे की बहुत शुरुआत से मेरे जीवन में एक पिता की तरह रहे है और मैं सच में चाहता हूँ कि हर किसी के लिए ऐसा हो जैसे आप हमारे लिए एक चैंपियन रहे हैं, उसी तरह उनके रिष्टे के लिए भी एक चैंपियन है जब अनन्त और मैंने शादी करने का फैसला किया, तो हम जिस जगे को मनाना चाहते थे वास्तव में हमारे दिलों के भीतर जामनगर था अब जब हम अपने भविश्य की शुरुआत साथ में कर रहे हैं, हम यहीं कर रहे हैं और हम बहुत आभारी हैं कि आप हमारी शुरुआत देख पा रहे हैं 2020 के मार्च में अनन्त और मैं यहां लॉकडाउन में फंस गए थे और हम महीनों तक अपने परिवार से मिलने वापस नहीं जा सके हाला कि दूर रहना मुश्किल था हमने जीवन की छोटी खुशियों की सराहना करना सीखा लेकिन जामनगर में और आनन्द के साथ छोटी खुशियाओं एक बार में एक जीवन भर के अनुभव है जब मैंने पहली बार राधिका से मुलाकात की तो मुझे पता चला कि आनन्द ने अपनी आत्मा की साथी अपनी परफेक्ट कमपैनियन को ढूंड लिया है और मुझे एक और बेटी मिली जिससे मेरी तरह नृत्य से प्यार है राधिका हम तुम्हे खुले हाथों और बाहों के साथ अंबानी बेटी के रूप में स्वागत करते हैं तुम सिर्फ आनन्द के साथी ही नहीं हो लेकिन एक प्रियपुत्री, बहन, मौसी, काकी, मामी और हम सब की जिन्दगी की रोशनी के रूप में अनन्द तुम हम सभी के लिए भगवान की देन हो मेरा दिल प्यार और गर्व से भर जाता है आप सबसे छोटे हैं पर सबसे बड़े दिल वाले हैं आप सबसे दयालू हैं पर सबसे मजबूत संकल्प वाले हैं लोग मुझसे पूचते हैं आनन्द ने वंतारा कव शुरू किया? मुझे नहीं लगता कि कोई शुरुवाती तारीख है ये हमेशा से ही उसके दिल में रहा है उन्होंने वर्षों में इस संस्था को और अधिक आपचारिक बनाने में सक्षम रहे हैं मुझे ये देखने का सौभागे मिला है कि अनन्द और उनकी टीम ने इस दृष्टी को साकार करने के लिए अपने दिलों और आत्माओं को कैसे समर्पित किया है किसी ने मुझसे एक बार कहा था जब आप एक साथी ढूनते हैं तो आप वास्तों में क्या पाते हैं? आप जो वास्तों में पाते हैं वह है किसी को अपने जीवन का गवाह बनाना इस धर्ती पर एक अरब से अधिक लोग हैं और एक जीवन वास्तों में क्या माईने रखता है? लेकिन जब तुम किसी को ढूनते हो तो आप किसी ऐसे व्यक्ती को वादा करते हो जो सब कुछ की परवाह करें अच्छे, बुरे, सुन्दर, साहसी, दुखत, सामान्य तुम कहते हो कि मैं तुम्हें हर दिन देखूंगा तुम्हारा जीवन अन्देखा नहीं जाएगा क्योंकि मैं इसे नोटिस करूंगा तुम्हारा जीवन अन देखा नहीं जाएगा क्योंकि मैं इसे देखूंगा अनन्द तुम्हारे सुन्दर जीवन का साक्षी बनना मेरे लिए एक आशिरवाद है अनन्द और मैं इस स्थान को अपने दिल के इतने करीब आप सभी के साथ साज़ा करने में इतने भागिशाली है जामनगर यह सिर्फ यह दिखाने का उदाहरण नहीं है कि भारती उद्योग कितना विस्तृत हो सकता है यह दिखाने का उदाहरण है कि एक मानव हृदय कितना विस्तृत हो सकता है अनन्द के दादाजी श्री धिरु भाई अंबानी ने यहां विश्व का सबसे बड़ा टाउंशिप खोलने का सपना देखा था यहां की सबसे बड़ी रिफाइनरी थी जिसे मुकेश अंकल ने बड़ी सटीकता से साकार किया और नीता आंटी ने एक जीवन टाउंशिप और हरित पट्टी का निर्माण किया जो कभी बंजर जमीन थी इसने अनंद को अपने जुनून को पूरा करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा कैनवास दिया हमारे परिवार की तीन पीडियों ने मिलकर जाम नगर के लिए समर्पन किया है और हमें आज इसे आप सभी के साथ सांझा करने का गर्व महसूस हो रहा है हमारे उत्सवों का हिस्सा बनने के लिए एक बार फिर धन्यवाद